वैसे कांग्रेस भी चाहती है कि मुख्यमंत्री जी को आगे आके इस पूरे स्थिति के बारे में राज्य की जनता के समक्ष स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए। राजनीतिक अस्थिरता का माहौल कहीं से भी उचित नहीं है बिहार के लिए। कांग्रेस पार्टी का स्पष्ट मानना है कि आज के डेट में, आज की तिथि तक nitish kumar जी गठबंधन के हिस्सा हैं, इंडिया गठबंधन के प्रमुख नेता हैं, इस चीज़ को हम मानते हैं। अगर कुछ घटनाक्रम होता है तब फिर पार्टी अपना स्टैंड क्लियर करेगी। कांग्रेस ओवरऑल नज़र बनाई हुई स्थिति पर, हम विपक्ष के दलों पर भी बात कर रहे हैं, सब की स्थिति देख रहे हैं, कौन क्या कर रहा है, कौन क्या हो रहा है। यहाँ कई तरह के विकल्प पर भी विचार किया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि जो बीजेपी वाली चाहेंगे वही हो जाएगा, इतना आसान नहीं है। कई चीज़ें ऐसी हैं जो आज भी आरजेडी, कांग्रेस, वामपंथी दलों के विचार विमर्श से भी एक आकार लेने की स्थिति में है। तो कांग्रेस सभी परिस्थितियों को देख रही है और अभी हमारा फोकस राहुल गांधी जी के न्याय यात्रा पर है, लेकिन हम इन चीज़ों पर भी नज़र बनाए हुए हैं और जो कुछ भी होगा कांग्रेस पार्टी अपने हितों को ध्यान में रखकर फैसला लेगी।
कांग्रेस पार्टी कह रही है nitish kumar को बयान देना चाहिए, आरजेडी भी यही बात कह रही है। हमारे सहयोगी विजय लक्ष्मी हमारे साथ अब ज्वाइन कर रही हैं इस इस पूरी खबर पर, कवरेज पर। विजय, बताइएगा कि कांग्रेस की रीडिंग क्या है पूरी सिचुएशन की? अब वो भी कह रही हैं आरजेडी की तरह कि nitish kumar बयान दें।
बिल्कुल, देखिए सौरभ, कांग्रेस के काफ़ी नेताओं से मैंने बातचीत की और उनका कहना है कि लास्ट मुलाकात कांग्रेस के नेताओं की nitish kumar के साथ अभी दो दिन पहले हुई थी, जब कांग्रेस के नेता न्याय यात्रा का न्योता, जो रैली तीस तारीख को कांग्रेस करने वाली है, उसका न्योता देने के लिए nitish kumar को गए थे और जो दो नेता न्योता लेकर गए थे उनका कहना है कि बातचीत उनसे बड़ी अच्छी हुई, इस तरह का कोई अंदेशा उस समय उनको नहीं लगा जिस तरह की अटकलें अब लगाई जा रही हैं। इनफैक्ट nitish kumar ने कहा कि आपकी यात्रा काफ़ी अच्छी चल रही है, ऐसी बात जो है वहां पर हुई, लेकिन किसी तरह का आश्वासन नहीं दिया। nitish kumar ने कहा कि क्योंकि गांधी जी का को लेकर के तमाम तरह के कार्यक्रम बिहार में होते हैं तो उनकी व्यस्तता रहेगी, इस कारण से वो कांग्रेस के कार्यक्रम में नहीं आ पाएंगे। अब कांग्रेस पार्टी कह रही है कि ये जो अटकलों का बाजार है इसमें nitish kumar को आकर के कोई बयान देना चाहिए और अगर वो बयान नहीं दे रहे हैं ऐसे में काफी सारे भ्रम जो है वो पैदा होते हैं और परसेप्शन के लिहाज से वो अच्छे नहीं हैं। लेकिन कांग्रेस पार्टी, अभी कांग्रेस के बड़े नेताओं से मेरी बात हुई, वो कह रहे हैं कि अभी कोई फैसला हो गया ऐसा मत मानिए, अभी भी बीजेपी के कार्यालय में दिल्ली में बैठक चल रही है, अभी कोई निर्णय बीजेपी और जेडीयू का नहीं हुआ है, आप मीडिया के लोग बहुत जल्दबाजी में हैं। तो कांग्रेस के नेता क्लोजली सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं और उनके मुताबिक अभी भी ऐसा कोई फैसला नहीं हुआ है, बातचीत जरूर हुई है लेकिन कोई निर्णय नहीं हुआ है, ऐसा कांग्रेस के नेता मान रहे हैं।
जी, लेकिन ये भी चर्चाएं हैं कि nitish kumar की नाराजगी वो सीधे सीधे कांग्रेस पार्टी से भी है। nitish kumar मानते हैं कि इस विपक्ष के गठबंधन को जोड़ने वाले वो थे, पटना में पहली बैठक उन्होंने कराई थी और उसके बाद से उन्हीं की भूमिका खत्म कर दी गई।
देखिए सौरभ, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इंडिया गठबंधन का नाम भी इंडिया गठबंधन नहीं रखा गया था तो उस रूपरेखा को लेकर अगर कोई व्यक्ति चला था पूरब से लेकर पश्चिम तक और उत्तर से दक्षिण तक, तो वो nitish kumar थे। nitish kumar केसीआर से मिले, वो उड़ीसा गए, नवीन पटनायक से मुलाकात की, अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की, ममता बनर्जी से मुलाकात की। तो ये इंडिया का जो आइडिया है उसकी नींव अगर किसी व्यक्ति ने रखी तो वो nitish kumar थे। nitish kumar संयोजक बनना चाहते थे, उनकी एस्पिरेशन थी और शुरू की कुछ मीटिंग्स में वो उम्मीद भी कर रहे थे कि उनको कन्वीनर नियुक्त किया जाएगा। लेकिन india alliance में बाकी कुछ और लोगों की भी एस्पिरेशंस हैं, जैसे पश्चिम बंगाल की जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, उनकी पार्टी मानती है कि वो एक प्रधानमंत्री मटीरियल हैं, इसलिए वहां से कुछ अड़चने लगी और शुरू में कहा गया कि ममता बनर्जी इसको लेकर के इच्छुक नहीं है, वो उनके नाम पर सहमत नहीं है। लिहाजा शुरू की कुछ मीटिंगों में nitish kumar को संयोजक का पद नहीं दिया गया, जिसकी वो पूरी उम्मीद कर रहे थे।
जी
चार मीटिंग्स के बाद जरूर प्रपोजल दिया गया, जब ममता बनर्जी के प्रपोजल पर ही मल्लिकार्जुन खड़गे को चेयरपर्सन बनाने का फैसला लिया गया, तब nitish kumar को प्रपोजल दिया गया कि आप संयोजक बन जाइए। लेकिन नीतीश ने दो टूक शब्दों में उस मीटिंग में कहा कि मेरी इच्छा नहीं है। तभी से अटकलों का बाजार गर्म था।
जी
india alliance के तमाम नेता तभी हमें सौरभ कहते थे कि नीतीश शायद पाला बदलना चाहते हैं और इसलिए कन्वीनर का पद लेने से बच रहे हैं या साफ-साफ मना कर रहे हैं।
अच्छा, नहीं विजय लक्ष्मी देखिए, लेकिन अभी जैसा आपने कहा कि कांग्रेस को शायद अभी भी उम्मीद है आ, आ, कि शायद nitish kumar न जाएं, शायद उनकी और बीजेपी के बीच बात न बने, लेकिन ये सब कुछ तब तक चलता रहेगा जब तक nitish kumar खुद इस बारे में कोई क्लैरिटी नहीं देते। बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए हमारे साथ।